ब्लॉग का शुरुआत करने से पहले सब लोग मेरे साथ बोलिए, ओम नमः पार्वती पतये हर हर Mahadev. तो ये हम हैं रौजागांव शुगर मिल के shiva mandir पे। इसको मैंने पिछले ब्लॉग में दिखाया था, अच्छे से दिखा नहीं पाया था क्योंकि हमारे पास मेरा छोटा भांजा था, मुझे बहुत परेशान कर रहा था। तो मैं यहाँ पे दोबारा से आया हूँ और आते आते पता है सबसे कमाल की चीज़ क्या हुई है, मैंने ना यहाँ का कुछ फ़ोटो क्लिप लिया था, उसको एडिट करके यूट्यूब पे डाला था और मेरे यूट्यूब पे जुड़े हुए भी नहीं भी नहीं है, मतलब बहुत कम सब्सक्राइबर्स हैं, लेकिन पंडित जी ने पता नहीं कहाँ से देख लिया था और उन्होंने इंसिस्ट किया कि मैं उनके कुछ वीडियोस क्लिप को और फोटोज़ को जोड़ करके एक वीडियो बना के इनको दे दूँ। मैं ज़रूर कर दूंगा। तो उससे पहले वो सब तो बात की बात है, पहले मैं दिखाता हूँ आपको Mahadev का दर्शन कराता हूँ, आप Mahadev का दर्शन करिए। ये हैं हमारे एकलिंग महाराज, एकलिंग महाराज की जय। इधर किनारे किनारे हमारे सारे देवी देवताओं की मूर्तियाँ लगी हुई हैं, जैसे कि कार्तिकेय भगवान है, श्री गणेश जी महाराज है, शिव जी हैं, ठाकुर जी महाराज है, पार्वती माता, अन्नपूर्णा और माँ दुर्गा है। और इसके बैकवर्ड में हमारे लगा हुआ है बालाजी महाराज की मूर्ति। पता है यहाँ पे ये मंदिर जो है बहुत पुरानी मंदिर है। यहाँ पे आपको स्ट्रक्चर देख करके नहीं लग रहा होगा कि बहुत पुरानी मंदिर है, लेकिन ये मंदिर जब ये रौजा का शुगर मिल इस्टेब्लिश हुआ तभी ये बना हुआ था। और ऐसा है कि ये रौजा का शुगर मिल बहुत पुराना है। यहाँ पे अभी तो बहुत रिनोवेशन का काम हो चुका है, तभी इतना कोई देख करके अंदाज़ा नहीं लगा सकता कि ये बहुत पुराना जो है संस्था है, लेकिन बहुत पुराना है। I think ये आपका जो है आज़ादी आज़ादी की बात करें नाइनटीन सेवेंटी के आसपास का ये मिल है और तब से ये लगातार चलता आ रहा है। तो यहाँ पे हमारे बालाजी महाराज है, बालाजी महाराज का दर्शन करिए। और ये मूर्ति जो है ना, इस मूर्ति की खास बात है, पता है ये संगमरमर का बना हुआ है और ये बहुत मतलब रेयर संगमरमर का बना हुआ ये मूर्ति है और बहुत फेमस भी है। और इसमें अच्छी चीज़ ये है ना कि ये यहाँ पे जितनी सारी जितने सारे देवी देवताओं की मूर्तियाँ हैं ना, उसमें सबसे बड़े साइज़ का मूर्ति यही है। तो ये बालाजी महाराज हैं। इधर कुछ मंत्र और आरती के इधर बोर्ड लगे हुए हैं। यहाँ पे जो पूजा करने आते हैं उनको अलग से मंत्र के लिए और आरती के लिए किताब नहीं लाना पड़ता है, यहीं पर लोग कर लेते हैं। यहाँ पे पुजारी जी हमारे विराजमान होते हैं, पुजारी जी यहाँ पे बैठते हैं और प्रसाद का वितरण करते हैं। अभी टाइम हो रहा है मित्रों छः बज छः बजने में भी पाँच मिनट कम है। मैं बहुत पहले आ गया हूँ। एक्चुअली क्या है, मैं नहा धोकर मेरे को थोड़ा सा आइडिया नहीं लगा है। पहले मैं आता तो छः बजे के आसपास आरती होती थी और अभी आइडिया नहीं है। अभी मिले थे मुझे पुजारी जी, उन्होंने कह रहे थे कि सात बजे के आसपास होगा, सात बजे आरती शुरू होगा। तो, तो मैं एक घंटे पहले ही आ गया हूँ। मैं क्या करूँ यही सोच रहा हूँ। मैं वापस चलता हूँ रूम पे या फिर देखता हूँ। अभी तो बारिश आ रही है इसलिए मैं जा भी नहीं सकता कहीं।
पता है, मंदिर के बाहर का भी एरिया बहुत बहुत खूबसूरत है। ये देखिए, यहाँ मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये जो घर है, ठीक है, ये राजागांव शुगर मिल के जो मालिक है ना, उन्होंने पंडित जी के लिए स्पेशल बनाया हुआ है। यहाँ पे पंडित जी रहते हैं। यहाँ की मंदिर के जो भी पुजारी होते हैं, मतलब जब से मैं आया हूँ तब से तो देख रहा हूँ कि यही पंडित जी हैं, संदीप द्विवेदी जी नाम है इनका, यही है लगातार तब से। तो इसमें अभी तो वही रहते हैं, लेकिन ऐसा है कि अगर कोई पुजारी चेंज होते हैं तो उनके लिए स्पेशल घर बना हुआ है। यहाँ बाहर में पार्क है, वो आपको दिख रहा है, ये वाला जो बिल्डिंग दिख रहा है ये है टेनिस हाउस। यहाँ पे टेनिस के लिए है, टेनिस और जिम है उसी में। तो <coughs> फाइनली हम ये कह सकते हैं कि यहाँ का जो भी ऑडिट ऑडिटोरियम तो नहीं कह सकते, यहाँ पे जो भी प्रांगण है मंदिर का, ये बहुत ही बेहद खूबसूरत है। यहाँ पे एक तरह से तो फोटो स्पॉट है, यहाँ पे बहुत तो फोटोज वगैरह खींचते हैं, बहुत लोग क्या खींचते हैं, हमने खुद ही खींचा था उस दिन हम आए थे तो। और यहाँ पे अपने ब्लॉग को एंड करते हैं। ब्लॉग का देखिए पर्पज़ ये था, पर्पज़ ये नहीं था कि मैं यहाँ पे आपसे बकवास करता रहा हूँ, पर्पज़ ये था कि एकलिंग महाराज है ना बहुत पहले से यहाँ पे विराजमान है, और यहाँ पे लोकेलिटी में ऐसा है कि बहुत लोगों की मान्यताएं है कि मतलब जो भी इच्छा मांगो पूरी होती ही है। तो इसीलिए मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को भी एकलिंग महाराज के दर्शन करा देता हूँ। तो बस आप इस ब्लॉग का पर्पज़ था एकलिंग महाराज का दर्शन कराना, मैंने एकलिंग महाराज का दर्शन करा दिया। तो इस ब्लॉग को यहीं ख़त्म करते हैं। अगर आप नहीं जुड़े हमारे चैनल से तो जुड़िए और हिट द लाइक आइकन, और आपको पसंद नहीं आया ब्लॉग तो डिसलाइक आइकन, एंड कमेंट में लिखना मत भूलिएगा। हर हर Mahadev.